Presenting Arena Square by Empire Arena. इस प्रोजेक्ट को डिजाइन किया है इंटरनेशनल आर्किटेक्ट हफीज कॉन्ट्रैक्टर ने। ये एक रेसिडेंशियल प्लस कमर्शियल प्रोजेक्ट है जिसमें आपको मिलता है separate commercial space for your shops and offices. इसी के साथ आपको मिलता है one, two and three B H K के लग्जरियस रेसिडेंशियल अपार्टमेंट। इस प्रोजेक्ट की एमिनिटीज में आपको मिलता है swimming pool, club house, garden, indoor outdoor game, multipurpose hall, साथ ही साथ और भी बहुत कुछ। इतना ही नहीं, international school, colleges, hospital, railway station, ये सब सिर्फ और सिर्फ पांच से दस मिनट के फासले पे। सो, क्यों रहना ऑर्डिनरी जब मिल रहा है luxury? Do contact for more details. W W W dot arena square dot
in.
Uddhav गट का जो कैंडिडेट है उसको लेके चलने वाले उसके लोग कहाँ दिख रहे हैं? यहाँ पर स्थानिक विधायक देखेंगे तो यहाँ पर टोरेंट लेके आते, लेकिन भिवंडी में वहाँ पर जाके कहते कि हम टोरेंट वहाँ पर हटाएंगे। तुम उधर क्या देखते, इधर तुम्हारे कैंडिडेट का प्रचार करो, जहाँ भी जाते हैं वहीं आप संविधान बचाने की बात करते हैं। लोगों से वोट कैसा बटोरने का वो यहाँ पर काम चल रहा है। संविधान को कोई माई का लाल हाथ नहीं लगा सकता। आपकी गंदगी आपको ही साफ करने की है ना। लेकिन यहाँ पर जो विधायक है वो विधायक यहाँ पर शासक बन के आया था और व्यापारी बन गया है, परसेंटेज मैन है और दूसरा कुछ भी नहीं। और ये पूरा जो माहौल है श्रीकांत शिंदे साहब के माध्यम से उनके उनके फेवर में चल रहा है। लोगों के माइंड में जातिवाद डाल के ये स्थानिक आमदार है, उसने मेरे को बोला था कि तू जाके ए बी फॉर्म लेके आ।
आप हैदराबाद गए थे कि नहीं?
या
लेकिन बीजेपी के नेता ही तो कह रहे हैं कि हम संविधान बदल देंगे, ऐसी कई वीडियो सामने आ चुकी है। आपने टोरेंट का जिक्र किया, तो आपकी सरकार है, शिंदे गुट की सरकार है, तो क्यों नहीं हटा देते फिर? श्रीकांत शिंदे को वोट देना बीजेपी को वोट देने के बराबर है। कुछ लोग जो है मलंगगढ़ के बयान को लेकर भी टारगेट कर। मैं Islamuddin Khan और आप देख रहे हैं prahar times. जिस तरह से गर्मी का मौसम में गर्मी तेज़ होते जा रही है, इसी तरह से चुनावी सरगर्मी भी तेज़ हो रही है। आज मुम्ब्रा के आनंद कोलीवाड़ा में शिंदे गुट के जो श्रीकांत शिंदे हैं वो यहाँ पर आए थे और बोरी समाज के तमाम लोगों से मुलाकात की, बोरी समाज के जो धर्मगुरु हैं उनसे मुलाकात की है और कुछ लोग पक्ष प्रवेश भी किए हैं। हमारे साथ राजन दादा हैं और बोरी समाज के कुछ लोग हैं और शिवसेना शिंदे गुट के भी लोग हैं। हम बात करेंगे। राजन दादा, आज यहाँ पर जो है श्रीकांत शिंदे आए थे, बोरी समाज के तमाम लोगों से मुलाकात की है, क्या बातचीत हुई? आप भी साथ में।
क्या है कि हर बार कोई भी उम्मीदवार जो है, अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार, जय महाराष्ट्र, कोई भी जो उम्मीदवार रहता है वो हर समाज के जो प्रतिष्ठित लोग रहते हैं उनको मिलने को जाते हैं। उसी तरह यहाँ पर दाऊदी बोहरा समाज के जो धर्मगुरु है जनाब उनको मिलने आए थे और उनका आशीर्वाद लेने के लिए आए थे। पिछले महीने पहले, डेढ़ महीना पहले देखेंगे होंगे कि जो इस महाराष्ट्र के आदरणीय मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे साहब है, वो भी जिन ये दाऊदी बोहरा समाज के जो मुख्य धर्मगुरु है डॉक्टर मुफद्दल मौला, उनको भी मिलने गए थे और उनका भी आशीर्वाद लेने गए थे। उसी तरह यहाँ पर मुम्ब्रा में उनकी कॉन्स्टिट्यूंसी है और इस कॉन्स्टिट्यूंसी में वो हर समाज के जो प्रमुख लोग हैं, कोई भी है, अगर कोई मौलाना है, उनको ऐसा मिलने को जाते और उनका आशीर्वाद लेने के लिए जाते। तो ये सब इस तरीके से मुम्ब्रा में वो आए थे दाऊदी बोहरा समाज के धर्मगुरु के पास और उन्होंने उनका आशीर्वाद लिया है। ये एक मेहनत रहती है, एक सब काम करने का तरीका रहता है, वो रहता है, एक आशीर्वाद भी एक कोई चीज़ रहती है, जो दुआ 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 भी बहुत ज़रूरी रहती है। तो दुआ लेने के लिए यहाँ पर मुम्ब्रा में आए थे।
चुनावी सरगर्मी काफ़ी तेज़ है, दो दो कल्याण लोकसभा से उम्मीदवार है, दोनों शिवसेना के उद्धव गुट, एक शिंदे गुट, लेकिन ऐसा लग रहा है कि जो है टकराव बराबर की होगी।
अभी क्या मल अभी आप पत्रकार है, आप पूरे मुम्ब्रा में घूम रहे, टकराव के लिए यहाँ पर मैं समझता हूँ कि उम्मीदवार का कहीं एक बैनर या पोस्टर भी नहीं है। आप हमारे शाखा के माध्यम से देखेंगे, आज पूरा मुम्ब्रा भर में डॉक्टर श्रीकांत शिंदे साहब के जो आ, उनके उन्होंने जो काम किया है, उन्होंने इस कल्याण कॉन्स्टिट्यूंसी में काम किया है, उन्होंने जो मुम्ब्रा कलवा में काम किया है, वो पूरे उनके जो बुक है, उनका जो अहवाल है, घर घर जाके हमारे कार्यकर्ता बांट रहे और ये पूरा जो माहौल है श्रीकांत शिंदे साहब के माध्यम से उनके उनके फेवर में चल रहा है। यहाँ पर आप देखेंगे कि जो कैंडिडेट है उद्धव गट का जो कैंडिडेट है, उसको लेके चलने वाले उनका जो इन, इन, इंडी अलायंस है, उसके लोग कहाँ दिख रहे हैं। यहाँ पर यहाँ पर आप स्थानिक विधायक देखेंगे तो यहाँ पर टोरेंट लेके आते, लेकिन भिवंडी में वहाँ पर जाके कहते हैं उस कॉन्स्टिट्यूंसी में कि हम टोरेंट वहाँ पर हटाएंगे। अरे टोरेंट वहाँ पे हटाएंगे, यहाँ पर टोरेंट से इतनी परेशानी हुए हुए लोग, उन, उन वहाँ पर उनको परेशानी से निकालो ना। पहला पहला अपने इसमें घर गिरेबान में जाको, अपने घर में देखो क्या हो रहा है। टोरेंट ने आज यहाँ पर इतना बवाल मचा के रखा है, इतना हंगामा कर दिया है, उसके बारे में कुछ सोचो। तुम उधर क्या देखते, इधर तुम्हारे कैंडिडेट का प्रचार करो, इधर तुम क्या क्या लाए हो पंद्रह साल में, क्या दिए, उसके बारे में बोलो ना। आज डॉक्टर श्रीकांत शिंदे साहब ने पाँच साल में आप देखेंगे तो इस मुम्ब्रा को पचास करोड़ दिया है, तीन सौ करोड़ kalwa mumbra विधानसभा को दिया है, उसमें से पचास करोड़ मुम्ब्रा को दिया है। और आप संविधान बचाने की बात कर, जहाँ भी जाते हैं वहीं आप संविधान बचाने की बात करते हैं। मैं समझता हूँ कि कोई कम कोई माई का लाल में दम नहीं है जो इस परम पूज्य डॉक्टर बाबा साहब अम्बेडकर जो भारत रत्न है, उन्होंने इस संविधान को लागू किया था, तो उन उन कोई ऐसा माई का लाल नहीं है कि इस संविधान को कोई हाथ लगा सकता है। पिछली बार ऐसा कई बार हुआ है जो संविधान को छेड़ने की कोशिश की है, लेकिन कोई भी उस संविधान को हाथ नहीं लगा सकता, क्योंकि इसका जो बेस, बेसिक स्ट्रक्चर है, इस बेसिक स्ट्रक्चर को कोई हाथ नहीं लगा सकता। इस संविधान को बदलने के लिए कि कोई भी सभागृह की ताकत नहीं है।
आप आप
आपको बता दूं, लोकसभा हो या राज्यसभा हो या कोई भी ऐसा सभागृह हो जो लोक प्रतिनिधि का सभागृह रहता है, वहाँ पर किसी का भी ये नहीं है कि वो संविधान को हाथ लगा सकता है, क्योंकि इसका जो बेसिक स्ट्रक्चर है उसमें छेड़छाड़ कोई कर सकता नहीं। ऐसा आ,
लेकिन लेकिन बीजेपी के नेता ही तो कह रहे हैं कि हम संविधान बदल देंगे, ऐसी कई वीडियो सामने आ चुकी है।
क्या मालूम है क्या, जब जा, जो जहाँ का सिचुएशन रहता है वो वहाँ पर कुछ भी बोलता है, लेकिन जो हमारा नॉलेज है, जो हम हमको मालूम है, और जिस इस इस देश का जो सर्वोच्च न्यायालय, वो सर्वोच्च न्यायालय के अकरा जजेस ने एक एक निर्णय दिया था कि ये संविधान है, ये संविधान को कोई नहीं बचा सकता। ये केशवानंद भारती जो कि केरला में उन उनका उनकी भी एक मैटर था, उसमें भी उनको कहा गया है कि जो बेसिक स्ट्रक्चर है उसको कोई भी हाथ नहीं लगा सकता है। फिर आपको बता दूं कि उन्नीस सौ इकहत्तर में इंदिरा गांधी जो साहिबा थी, उन्होंने इस संविधान को छेड़ने की कोशिश की थी, लेकिन वो भी उसमें नाकामयाबी हुई और उन्होंने उसमें उनको इमरजेंसी जाहिर करना पड़ी। तो इस बात के लिए मैं सभी जो हमारे बोलते हैं लोगों को जो गलत राह दिखाने का, हमेशा गलत राह दिखा दिखाई दिया है, लेकिन इसमें भी गलत राह दिखा के लोगों का वोट कैसे बटोरने का, लोगों के माइंड में जातिवाद डाल के या लोगों के इसमें फूट पाड़ के लोगों से वोट कैसा बटोरने का, वो यहाँ पर काम चल रहा है। मैं आपको इसके बारे में कहता हूँ कि सही संविधान को कोई माई का लाल हाथ नहीं लगा सकता, क्योंकि उसको बेसिक स्ट्रक्चर के लिए
आ, आप आपने टोरेंट का जिक्र किया, तो आपकी सरकार है, शिंदे गुट की सरकार है, तो क्यों नहीं हटा देते फिर टोरेंट?
क्या मालूम है क्या, एक एक अगर आप कई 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 जगह पर अगर सार्वजनिक जगह पर या कहीं भी आप अगर गंदगी करते तो आपका गंदगी साफ करने के लिए तो कोई नहीं आएगा ना, आपकी गंदगी आपको ही साफ करने की है ना, तो उस गंदगी को साफ करने के लिए आप क्या कर रहे हैं? अभी टोरेंट की गंदगी किसने किया है, किसने किया है? यहाँ का स्थानिक जो विधायक है उसने किया है ना, तो वो क्यों उनकी गंदगी साफ करने को जाएंगे? उसको ही साफ करना मांगता है ना। उसके कॉन्स्टिट्यूंसी में, उसके मतदार संघ में जो लोग परेशान हैं, उसने गंदगी की है, उन उनकी वजह से, वो गंदगी की वजह से वहाँ वहाँ के लोगों को, उस मतदार संघ के लोगों को परेशानी हो रही है। तो वो श्रीकांत शिंदे साहब और एकनाथ शिंदे साहब क्यों वो गंदगी साफ करने को जाएंगे? वो तो उसको ही साफ करना मांगता है ना। वो तो तीस साल का आप सोचेंगे कि तीस साल का जो पूरा मलिदा है वो लेके चल दिए, उनको क्या फ़र्क पड़ता है। मैं आपको यही बोलना चाहता हूँ आपके माध्यम से कि जब अंग्रेज इस देश में आए थे तो व्यापारी बन के आए थे, लेकिन वो शासक बन गए। लेकिन यहाँ पर जो विधायक है वो विधायक यहाँ पर शासक बन के आया था और व्यापारी बन गया है। अभी अगर मैं आपको कहने जाऊँ, मैंने तो हर बार कहा है कि उसकी जो टक्केवारी, वो टक्के जैसा यहाँ के जो जिन्होंने यहाँ पर चुन के लाया था, चुन के लाने के लिए जो मदद किया था, जो नजीब मुल्ला थाने महानगर पालिका के माजी विरोधी पक्ष नेता, उन्होंने कहा था कि ये परसेंटेज मैन है और दूसरा कुछ भी नहीं, तो ये जो नजीब मुल्ला का नहीं हो सकता ना, ये तुम्हारा हमारा कभी नहीं हो सकता है।
अभी श्रीकांत शिंदे कह रहे हैं कि मुम्ब्रा से काफ़ी मुस्लिम समाज का जो है उन्हें समर्थन मिल रहा है और आज बोहरी समाज से भी मुलाकात की, उन लोगों का भी समर्थन उन्हें मिल रहा है। लेकिन सोशल मीडिया में एक अलग ही ट्रेंड चल रहा है कि श्रीकांत शिंदे जो है वो उनकी पार्टी जो है वो बीजेपी से जुड़ी हुई है, यानी कि श्रीकांत शिंदे को वोट देना बीजेपी को वोट देने के बराबर है। काफ़ी लोग ऐसी चर्चाएं कर रहे हैं।
अभी आपको एक और बात बताऊँ, थोड़ा खुलासेवार बात है। अगर बात बीजेपी को देने की है, ठीक है, तो बीजेपी ने ऐसा कुछ तो ये नहीं किया कि पूरा देश को पूरा बर्बाद कर दिया या कुछ किया है। अभी आपको एक बताता हूँ, इस देश का सबसे वरिष्ठ नेता और सबसे पुराना नेता कौन है आप जानते हैं? शरद पवार साहब। जानते हैं ना कि यहाँ के जब यहाँ पर इस इस राजनीति में मोदी का जब जन्म नहीं हुआ था तब से वो इस देश के ऊपर या राज्य के ऊपर राज कर रहे। जैसे कि वो दो तीन बार मुख्यमंत्री रह चुके हैं पवार साहब, फिर बाद में इस देश के कृषि मंत्री रह चुके, संरक्षण मंत्री रह चुके। तो उन्होंने ऐसा कोई मॉडल नहीं बनाया कि उसकी वजह से हम देश के सामने ले लेके जा सकते। तो पीएम प्रधान मोदी जो है उन्होंने गुजरात का मॉडल लोगों के सामने दो हज़ार चौदह में बताया और वो मॉडल लोगों के सामने गए, मतदाताओं के सामने लेके गए, तो मतदाताओं ने उन्होंने उनको वोट दिया ना, तो वो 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 मतदाताओं ने उनको वोट दिया है। उसके बाद बावजूद आप देखेंगे तो उस उन्होंने दो हज़ार चौदह में जो काम किया, दो हज़ार उन्नीस में काम किया। अगर दो हज़ार में चौदह में जो अगर काम नहीं करते तो उन्नीस में जनता उनको चुन के नहीं देती थी। और दो हज़ार में उन्नीस में उन्होंने चुन के आने के बाद जो दो हज़ार से उन्नीस से लेकर दो हज़ार चौबीस तक जो काम किया है उसमें उनको लोग चुन के देंगे। और एक बात बताता हूँ, जब जब सोनिया गांधी पंतप्रधान बन रही थी तब सबसे सबसे पहला विदेशी का मुद्दा लेकर किसने विरोध किया था सो, सोनिया गांधी को प्रधानमंत्री बनाने के लिए? किसने किया था? शरद पवार साहब ने ही किया था ना। तो तुम तुम जातिवाद की बात करते तो तुम सबसे बड़े जातिवादी तो तुम हो। मुम्ब्रा में अभी तुम बोलते हैं कि सोशल मीडिया पे बात चल रही है कि बीजेपी जातिवादी है, तो बीजे बीजेपी जातिवादी है तो यहाँ पर श्रीकांत शिंदे और एकनाथ शिंदे ने कौन सा जातिवाद किया है? कौन से मुसलमानों को तकलीफ दिया है? मेरे को बताओ ना। यहाँ पर मुसलमान जब आते हैं, आपको बता दूं, Shrikant Shinde foundation, Shrikant Shinde medical foundation
कुछ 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 लोग जो है मलंगगढ़ के बयान को लेकर भी टारगेट कर रहे हैं।
मलंगगढ़ के बयान के हिसाब से मैं आपको कहना चाहूँगा, उन लोग उस बयान को जुमलेबाजी करेंगे, वो जुमलेबाजी नहीं करते। शिंदे साहब को अगर वहाँ पर ये करने का होता तो कभी का कर चुके होते, लेकिन शिंदे साहब के जुमले को उन्होंने अलग तरीके से पेश किया लोगों में। उन्होंने कहा था कि मलंगगढ़ के लिए मलंग मलंगगढ़ के लिए जाने को जो रास्ता है वहाँ पर लोगों को जो परेशानी होती, वहाँ का जो परिसर है उसको साफ करने की बात की थी। यहाँ पर लोग उसका अलग तरीके से ये करके मलंगगढ़ साफ करने की बात कर रहे, तो ये ऐसा नहीं है। वो शिंदे साहब कभी उन्होंने जात पात धर्म की राजनीति नहीं की है। यहाँ पर जिनको जो जात पात की धर्म की राजनीति करते हैं ना, जो दो हज़ार में जात पात की धर्म की राजनीति करके चुन के आए थे, शिवसेना जातीयवादी पार्टी है ऐसा चुन के आए थे, लेकिन दो हज़ार नौ में वही वही लोग शिवसेना के गोद में जाके बैठे ना मंत्री पद के लिए, बराबर कि नहीं? गलत तो नहीं बोल रहा हूँ। तो मैं वही बोल रहा था कि जो सोनिया गांधी को उन्होंने पीएम प्राइम मिनिस्टर बनने के टाइम उन्होंने विदेशी का मुद्दा उठाकर ये किया था, तो वो खुद तो नहीं बन सकते। खुद तो उन्होंने देश के सामने कोई एजेंडा या कोई ऐसा मॉडल नहीं रखा कि वो देश के सामने जाके कि मैं मेरे को प्रधानमंत्री बनने के लिए ये करो। अगर वो अगर ऐसा करते तो आज मोदी का उदय नहीं होता था। वो अगर देश के लिए काम काम करते थे, महाराष्ट्र के लिए काम करते थे पवार साहब, तो ये आज मोदी का उदय ही नहीं होता था। और जब सोनिया गांधी प्राइम मिनिस्टर बनती तो मोदी का भी उदय नहीं होता था। सोनिया गांधी भी कुछ अच्छा विदेशी है, उसके बारे में उनको अच्छा ज्ञान है, वो कुछ देश के लिए कुछ अच्छा करती थी, लेकिन इन्होंने उसमें नमक का खड़ा डाल के उसको पूरा मिट मिट्टे को पूरा खारा कर दिया। सोनिया गांधी पी एम नहीं बन सकी। तो सबसे बड़ा जातिवादी कौन है और सबसे सबसे बड़ा आ, काम न करने वाला आदमी कौन है, ये सब आप जानते हैं, मुम्ब्रा की जनता जानती है। आज मुम्ब्रा में जो जिस तरीके से आप देख रहे हैं कि मुस्लिम समाज के लोग यहाँ पर श्रीकांत शिंदे को श्रीकांत शिंदे साहब को जो जनाधार जो एक अच्छा सपोर्ट दे रहे, तो ये उनके पेट में दुख रहा है। और और इन्होंने एक बात कही थी, ये यहाँ पर चल रही है कि एम I am को हमने जो है वो लाके दे दिया ए बी फॉर्म।
पलावा में पलावा में लाके दिया।
हाँ हाँ वो ऐसा अभी ये यहाँ यहाँ पर कैसा है कि पहले जो आपको बता दूं कि एक यहाँ का स्थानिक आमदार कैसा था, कहता था कि यहाँ पर जो कार्यकर्ता लोग हैं ना, जो टुक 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 उसके ऊपर रहते, रात को फेसबुक फेसबुक व्हाट्सअप पे रहते, तो आज उनको ही लेके घूम रही है।
तो आपने दिया था क्या पलावा में लाके बी फॉर्म?
अरे मेरी क्या औकात है क्या वहाँ से हैदराबाद से जो ये ए बी फॉर्म ला के देने के लिए, क्या मैं इतना बड़ा हूँ? अगर नगर सेवक का इधर उधर का रहता रहता
नहीं नहीं, वो मैसेज, मैं सुनो ना, मैसेज जो चल रहा है उसमें ऐसा बताया जा रहा है कि बी फॉर्म जो है वो श्रीकांत शिंदे के ज़रिए आया, श्रीकांत शिंदे ने मंगाया, फिर राजन दादा को दिया, राजन दादा ने पलावा में बुलाकर उनको दिया।
अभी क्या है, सौ मुँह सौ बातें। अगर मैं कहूँ कि यहाँ के स्थानिक विधायक ने मेरे को हैदराबाद भेज दिया था और उसने कहा था कि यहाँ पर जो है श्रीकांत शिंदे को बहुत अच्छा जनाधार मिल रहा है, यहाँ पर एम I am को वोट बहुत जाना ज़रूरी है, तो स्थानिक आमदार ने मुझे एयर एरोप्लेन का टिकट दे के और यहाँ से हैदराबाद भेजा था और वो ए बी फॉर्म लाने के लिए मेरे को बोला था। उस स्थानिक आमदार डर गया था, इसके लिए मैं गया था। अभी स्थानिक आमदार ने मेरे को बोला था कि तू जाके आ यहाँ पे, यहाँ से वो ए बी फॉर्म लेके आ। तो अभी मैं ये बात बोलूँगा तो ये चलेगा क्या ये बात?
चलेगा क्या? नहीं चलेगा।
सोशल मीडिया में तो आपका चल रहा है ना,
अभी मेरा तो चल रहा है, तो मैं भी वो मैं सोशल मीडिया के साथ में ही बात कर रहा हूँ ना, तो मैं बोल रहा हूँ कि ये स्थानिक आमदार है, उसने मेरे को बोला था कि तू जाके ए बी फॉर्म लेके आ।
तो आप हैदराबाद गए थे कि नहीं?
या अभी उसने ही मेरे को टिकट, सुनो ना, उसने ही मेरे को एरोप्लेन का टिकट दिया था, उसने ही पूरा खर्चा किया था और उसने ही मेरे को हैदराबाद भेजा था। आप अभी लोगों को बता दो कि राजन किणे को स्थानिक आमदार ने हैदराबाद भेजा था और वहाँ से वो ए बी फॉर्म लेके आने के लिए मैंने भेजा था। ऐसा उसको पूछ लो ना, राजन किणे को आपने भेजा था क्या, एरोप्लेन का टिकट दिया था क्या, वो सब मैं बता दूंगा आपको, दिया था कि नहीं दिया था वो। तो स्थानिक आमदार से पूछना जरूरी है ना। अभी ये सब यहाँ पर कहाँ कहाँ स्थानिक आमदार है, कहाँ पर है, मेरे को बताओ ना। जो श्रीकांत शिंदे के सामने जो उम्मीदवार खड़े, कहाँ पर है उनके कार्यकर्ता और कहाँ पर उनका काम हो रहा है, मेरे को बताओ ना। तो इसके लिए वो स्थानिक आमदार डर गया, इसके लिए उसने मेरे को बोला तू जा जल्दी और वो आई बी फॉर्म लेके आए एम I am का।
ठीक है, अभी श्रीकांत शिंदे से आप सभी लोगों की मुलाकात हुई है, कितना समर्थन है आप लोगों का बोरी समाज का?
हमारा तो समर्थन रहेगा ही ना पूरा। पहले से हमारा समर्थन है, हमारे हमारे जब भी जरूरत पड़ी तो शिंदे घर ही हमको काम में आया है पूरा।
तो अभी आगे और
आगे भी काम करना ही है और आएंगे काम में, कोई सवाल ही नहीं है।
हम लोग सभी का दादा को फुल पूरा सपोर्ट है। चालीस साल से राजन किणे साहब जो काम मुम्ब्रा में करें आज तक किसी ने नहीं किया है, न कर सकता है।
श्रीकांत शिंदे आए थे, मुलाकात किए, आप लोगों को कितना समर्थन कर रहे हैं आप?
समर्थन की बात तो ये करेंगे कि समर्थन हमारा हमेशा से दादा को रहा है। दादा जिस किसी के सब पार्टी में रहेंगे हम उनका समर्थन करेंगे, क्योंकि दादा जो काम करते हैं पहले ही आपको पता है ऐसा काम नहीं कोई करेगा ना कर सकता है। आज चालीस साल से हम दादा को जानते हैं, उनका काम जो है ना वो बोलता है, उनका काम जो है वो किसी भी तारीफ के या शख्सियत का मोहताज नहीं है, उनका काम ही उनकी आवाज़ है।
दादा को हम लोग।
उन हाँ।
आपने सुना कि राजन दादा ने भी बड़ी बेबाकी से जो है बयान दिया और साथ में ही बोरी समाज के लोग हैं, उन्होंने भी साफ तौर पर कहा कि श्रीकांत शिंदे आज आए थे, मुलाकात किए हैं और उनके जो है पूरा समर्थन बोरी समाज जो है श्रीकांत शिंदे को कर रहा है।